गुड मॉर्निंग बच्चों, आज हम पढ़ेंगे सृष्टि हिंदी पाठमाला कक्षा दो, पाठ छः, पेड़ पौधे और हम। अर्नव और अवनी भाई बहन थे। वे पार्क में खेल रहे थे। वे एक पेड़ से बार बार कभी टहनियाँ तोड़ते और उनकी पत्तियाँ तोड़कर नीचे फेंक देते। यानी कि अर्नव और अवनी क्या थे, दोनों भाई बहन थे। वो पार्क और बगीचे में खेल रहे थे। कभी कभी क्या करते, उसकी पेड़ की टहनियाँ पत्तियाँ तोड़ तोड़ कर क्या करते थे, वो नीचे फेंक दिया करते थे, फेंक दे रहे थे। कभी कभी वे टहनियाँ खींच खींच कर लटक जाते और उसकी पेड़ की टहनियाँ क्या करते, खींच खींच कर उस पर लटक जाते। तभी ज़ोर से आवाज़ आई, मुझे मत तोड़ो, मुझे मत तोड़ो। यानी कि कभी तभी एक ज़ोर से आवाज़ आई कि मुझे मत तोड़ो, मुझे मत तोड़ो। अवनी चौंक कर इधर उधर देखने लगी। क्या करती है अवनी, अर्नव की जो बहन होती है अवनी क्या करती है, इधर उधर देखने लगती है कि ये आवाज़ आई, आई कहाँ से। अवनी कौन है, कौन बोल रहा है? पेड़ दर्द से कराहते हुए, पेड़ बोलते दर्द से, जिससे उसको तकलीफ़ हुई हो, दर्द से कराहते हुए बोल रहा है, मैं बोल रहा हूँ, मैं पेड़ हूँ जिसको तुम तोड़ मरोड़ रही हो। अवनी चौंकते हुए, पर तुम बोल कैसे सकते हो? पेड़ क्यों, मुझ मुझमें भी जान है, मुझमें भी जीवन है, मुझे भी दर्द होता है। मेरी टहनियों और पत्तियों को मत तोड़ो, वरना मेरा भोजन कौन बनाएगा। अवनी, तुम भी भोजन करते हो? यानी अवनी पूछती है पेड़ से कि क्या तुम भी भोजन करते हो, तुम्हारे लिए भोजन बनता है? क्या पत्तियाँ तुम्हारे लिए भोजन बनाती है? क्या मजाक करते हो? मतलब उसको ऐसा लग रहा है कि तुम, क्या तुम भी भोजन करते हो, तुम्हें भोजन बनता है, ऐसा क्यों मजाक कर रहे हो? पेड़, हाँ मेरा भोजन पत्तियाँ ही बनाती हैं। पेड़ बोलता है कि हाँ मेरा भोजन पत्तियाँ ही बनाती हैं। अवनी, नहीं, भोजन तो घर में माँ बनाती है। पेड़ पौधे तो हमारे बहुत काम आते हैं, ये तो हमें फूल फल सब्जी देते हैं जिन्हें हम खाते हैं। तुम भोजन कैसे बना सकते हो, तुम तो एक ही जगह पर खड़े रहते हो। पेड़, आओ मैं तुम्हें बताता हूँ मेरा भोजन कौन बनाता है और कैसे बनाता है। मेरी जड़ें ज़मीन से पानी लेती है, पत्तियाँ धूप और पानी की मदद से खाना बनाती है। मुझे भी फलने फूलने के लिए भोजन, पानी, धूप और हवा की ज़रूरत होती है, तभी तो हम तुम्हें तरह तरह के फल फूल देते हैं। अन्न सच है अवनी, मिट्टी, पानी, धूप और हवा ग्रहण करके ही वृक्ष हमें फल, सब्जियाँ और फूल देते हैं। यानी अवनी का और जो अर्नव भाई रहता है वो कहता है हाँ बहन ये ठीक है कि इस धूप और हवा का क्या करते हैं, ये लेने के बाद से ये पेड़ क्या देते हैं हमें, फल, सब्जियाँ और फूल देते हैं। छोटे पौधे हमें सब्जियाँ देते हैं, बड़े पेड़ फल देते हैं, जैसे आम, सेब, नाशपाती, जामुन, पपीता आदि, और भी यानी कि बहुत सारे फल देते हैं। अवनी, मुझे आलू और गाजर पसंद है, मैं गाजर पूरे दिन खाती रहती हूँ, गाजर का जूस भी पीती हूँ। ये कौन से पेड़ पर लगते हैं? मैं अभी तोड़कर खाऊँगी। पेड़, यानी कि पेड़ बोलता है अवनी, ये पेड़ पर नहीं, ज़मीन के अंदर मिलते हैं। बहुत से पौधे ऐसे हैं जो छोटे छोटे होते हैं और इनकी सब्जियाँ ज़मीन के अंदर होती हैं, जैसे मूली, शकरकंदी, गाजर, आलू। पेड़, अवनी और अर्नव, तुम्हें हमारा ध्यान रखना चाहिए और तुम्हारे दोस्त को भी पता होना चाहिए कि हम हैं तो संसार है। पेड़ बोलता है अवनी और अर्नव को कि क्या करना चाहिए, तुम्हें ध्यान देना चाहिए और तुम अपने दोस्तों को भी ध्यान देना चाहिए, उन्हें बताना चाहिए कि हमें ध्यान दो तो क्या है, हमसे ही तो संसार है। अवनी, ठीक है, मैं समझ गई, मैं अनजाने में भी किसी पेड़ पौधे को नुकसान नहीं पहुंचाऊंगी। ये सब बातें मैं अपने सभी मित्रों को भी बताऊंगी। इतना ही नहीं, हमेशा पेड़ पौधे भी लगाऊंगी। धन्यवाद पेड़। और क्या करती है वो पेड़ को धन्यवाद बोलती है इतना कुछ बताने के लिए, यानी कि उसको इतना कुछ समझाने और बताने के लिए क्या करती है, पेड़ को धन्यवाद देती है। अर्नव, अवनी शाम हो गई है, अब हमें चलना चाहिए। अर्नव क्या बोलता है, अवनी चलो अब शाम हो गई है, अब हमें घर चलना चाहिए। अवनी, हाँ भैया चलो, माँ इंतज़ार कर रही होगी। दोनों पेड़ पौधों से बात करके नई सीख लेकर बड़े खुश हुए और घर की ओर चल पड़े। यहाँ हमारा एक पार्ट कंप्लीट हुआ। अब हम पढ़ेंगे शब्द अर्थ। शब्द अर्थ में है भोजन। भोजन का अर्थ होता है खाना। कराहते हुए, कराहते हुए का अर्थ होता है दर्द भरी आवाज़ में। टहनियाँ, टहनियाँ का अर्थ होता है शाखाएं। मदद, मदद का मतलब होता है सहायता। इसको आप अपने नोटबुक में लिखिएगा और याद करिएगा। अब है अभ्यास मौखिक का में दिया हुआ है मौखिक। मौखिक का प्रश्न नंबर एक है, अन्ना और अवनी पार्क में क्या कर रहे थे? प्रश्न नंबर दो, किसके बोलने की आवाज़ आई? प्रश्न नंबर तीन, पेड़ ने जोर से क्या कहा? प्रश्न नंबर चार, सोच कर बताओ कि क्या पेड़ पौधे बोल सकते हैं? क्या कहना है, इसको अपने खुद से बोलना है और अपने नोटबुक में लिखना है। ओके बच्चों, ये भी आपका होमवर्क रहेगा। ओके बच्चों, बाय।